हेलो एवरीवन, जिन लोगों ने Bihar COMFED का एग्ज़ाम दिया है उनके लिए एक बड़ी अपडेट है कि आंसर की आ चुका है। आज 23 तारीख से लेके 25 तारीख तक इस बीच में आप आंसर की देख सकते हैं, ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। जिन लोगों ने भी एग्ज़ाम दिया है, चाहे Accountant का हो, चाहे marketing का हो या procurement का हो, उन सभी को मैसेज आ रहा है। तो अगर आपने भी एग्ज़ाम दिया है तो एक बार 12 बजे के बाद, तेईस तारीख को 12 बजे दोपहर के बाद आप एक बार चेक कीजिए। हो सकता है वेबसाइट में थोड़ा प्रॉब्लम हो, जैसा कि पहले भी था कि जिस डेट पर एडमिट कार्ड आना था Bihar COMFED का, उस टाइम पर उस वक्त पर नहीं आया था, उसे थोड़ा टाइम टाइम के बाद आया था। तो हो सकता है बारह बजे के बाद भी एक घंटा दो घंटा आपको वेट करना पड़े, पर आज के दिन में आप आंसर की डेफिनेटली आपको मिल जाना चाहिए Bihar COMFED की वेबसाइट से। आप उसको देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि वो आपका कौन सा सही है कौन सा गलत है। कहीं पर आपको ऑब्जेक्शन लगता है सवालों पर, तो ऑब्जेक्शनेबल सवालों की एक लिस्ट बना के, चाहे आपका कोई भी आपका पोस्ट, जिस पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो, उसको आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, ताकि मैं एक डिटेल वीडियो बना दूं। और काफ़ी लोग जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया है वो लोग भी ऑब्जेक्शन रेज करते हैं। ऑब्जेक्शन जब किसी सवाल पर ज़्यादा रेज होता है तो उसके करेक्ट होने का चांस भी बढ़ जाता है। तो इस बात को भी ध्यान में रखें। तो आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं, G A Y A Gaya writer, G A Y A writer six या छः, गया राइटर छः at the rate Gmail dot com, इस ईमेल I D पर आप लोग मुझे मेल कर सकते हैं। तो पहले ही जब जैसे ही कॉम्फेड की वेबसाइट पर आंसर की आता है, अपना आप लोग आंसर की से आप लोग आंसर मिलाइए, देखिए आप सही कितना हो रहा है। ऑब्जेक्शनेबल सवाल है कोई तो उसको मुझे भेजिए, मैंने ईमेल आईडी बता दिया। अब आते हैं रिजल्ट की बात पे। ऑनलाइन एग्ज़ाम में सिस्टम ऐसा होता है कि चाहे एग्ज़ाम कितना भी बड़ा हो, पर ऑनलाइन एग्ज़ाम में रिजल्ट एग्ज़ाम के तुरंत बाद दिया जा सकता है। इस बात को नोट करें कि एग्जामिनेशन कितना भी बड़ा हो, एग्जामिनेशन का सिस्टम ऐसा होता है ऑनलाइन का कि अगर बोर्ड चाहे, अगर कंडक्टिंग एजेंसी चाहे तो उसी वक्त एग्जामिनेशन के तुरंत बाद रिजल्ट दिया जा सकता है। लेकिन इस मामले में भी अगर एक महीने से भी कम टाइम में आंसर किया गया तो ये पॉजिटिव साइन है। बिहार में किस तरह से एग्जामिनेशन सालों से अटके हुए किसी से छुपा हुआ नहीं है। पीछे सिटी मैनेजर का भी जब एग्जाम हुआ था तो इसी तरह से पंद्रह बीस दिन में उसका भी आंसर किया गया था और उसके पंद्रह बीस दिन के बाद रिजल्ट आ गया था। तो अगर आंसर की तो अब आ गया पंद्रह बीस दिन के बाद, लेकिन ये एक्सपेक्ट करना गलत नहीं होगा कि अगले बीस दिन में या मार्च एंड तक हमें रिजल्ट भी देखने को मिल सकता है, जिस तरह से फेब एंड में अब आंसर की आ चुका है। तो अभी जो पहला स्टेज है वो कंप्लीट हुआ, आंसर किया गया, तो अब रिजल्ट का भी ऐसा चांस लगता है कि अब रिजल्ट भी जल्दी आ जाएगा। लेकिन अभी के लिए जो काम करना है वो है ऑब्जेक्शन रेज करने का। तो उन सवालों की लिस्ट बनाइए अपने पोस्ट के हिसाब से, आप लोग ऑब्जेक्शन रेज कीजिए, मुझे भी आप लोग भेज सकते हैं ताकि आगे मैं डिटेल वीडियो बनाऊं और आपके पोस्ट के हिसाब से डिटेल वीडियो जब बन जाएगा तो ज़्यादा लोग ऑब्जेक्शन रेज कर पाएंगे। तो अभी के लिए इतना ही। सुधा की वेबसाइट पर जाइए और ऑब्जेक्शन रेज कीजिए। Thank.